तो हेलो दोस्तों कैसे आप मैं हूँ अका मोहित, कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो डाला था Samsung Galaxy Note 20 Ultra के first impression के बारे में तो दोस्तों उस टाइम मैंने unboxing नहीं की थी दोस्तों आज से वो available है इंडिया में तो करते हैं फटाफट इसका unbox तो परना टाइम में इसकी बढ़ते हैं वीडियो की तरफ यह रहा Note 20 Ultra का box जो की काफी premium feel दे रहा है यहाँ पे हमको Samsung की branding देखने को मिल जाती है इसी के लावा thanks to Swastik Communication Samsung Smart Cafe for providing this phone तो करते हैं फटाफट से इसकी seal break और करते हैं इसको unbox box यहां से इस box को ऊपर उठाएंगे तो हमें सामने देखने को मिल जाएगा हमारा phone इस box में ऊपर से लेके नीचे तक सिफ और सिफ डिस्प्ले देखने को मिल रहा है जो की एक बहुत ही premium feel दे रहा है अब निकाल लेते हैं इस phone को बाहर यहां पे एक चोड़ी पकड़ा हुआ है रख देते हैं इसको थोड़ा सा साइड में और देख लेते हैं कि बॉक्स में हमको और क्या elements देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तो सबसे पहले यहां पर हमको एक कार्ड देखने को मिल जाता है जो की एक fast charger है जो की USB Type-C का support देता है इसके अलावा एक pouch में हमको इसकी cable मिल जाती है जिसके तुरू यह phone चार्ज होगा इसके अलावा जो दूसरे pouch में हमको इसकी earphones देखने को मिल जाती है और इसकी साथ हमको एक और pouch देखने को मिलता है जो की एक खाली pouch है सिर्फ divide करने के लिए section को divide करने के लिए खाली pouch है इसके अलावा हमको box में पीछे की तरफ एक और box देखने को मिल जाता है यहाँ पे हमको simply paper work और इसी के साथ हमको SIM tray ejector देखने को मिलता है इसके अलावा यहाँ पे और कुछ भी नहीं है तो दोस्तों यह रहा हमा नोट 20 Ultra करते हैं इसको unwrap जो कि मेरा बहुत ही फेवरिट काम है और दोस्तों यह है नोट 20 Ultra दोस्तों सच में इस फोन का जो color है यह जो matte finish दे रहा है यह बहुत ही class लग रहा है कर लिया है मैंने इसको अब activate और दोस्तों यह रहा इस फोन का display यह एक 6.9 inches की full HD display है जिसमें 1440 by 3200 pixels की resolution है 508 PPI के साथ PPI का मतलब होता है pixel per inch इसी के साथ इसका जो S Pen है यह काफी जादा advance है as compared to previous versions के यह काफी जादा task कर सकता है पिछले versions के comparison में इसको काफी जादा upgrade किया गया है gestures upgrade करिये गए है इसको आप as a remote तो पहले भी use कर सकते थे बट इसके लावा बहुत सारे gestures अभी नए add किये गए है तो वो भी आप check कर सकते हो इसी के लावा यह look में भी बहुत ही प्यारा है इसमें हमको glossy देखने को मिल जाता है जबकि phone का जो color है वो matte golden है तो यह भी एक camera system है जिसमें आपको primary जो camera देखने को मिलेगा वो मिलेगा 108 megapixel का 1.8 aperture के साथ इसी के साथ 12 megapixel का f3.0 के साथ और तीसरा जो camera है वो 12 megapixel का camera है f2.2 1.4 micron के साथ इसके साथ friend camera जो है वो 10 megapixel का f2.2 और 1.22 micron के साथ आता है इसी के साथ IP68 के साथ यह water resistant है और अगर processor के बात करें तो 2.4 GHz का octa core processor देखने को मिल जाता है जो कि Samsung Exynos 990 offer करता है इसके साथ 12GB की RAM देखने को मिल जाती है 256 GB का storage version देखने को मिल जाता है और अगर बात करें इसके glass की तो यह gorilla glass 7 देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही जादा durable है तो दोस्तों यह था आज का मारा वीडियो आई होप आपको यह वीडियो पसंद आओगा अगर यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज हिट लाइक बटन और मेरे दूसरी वीडियो नहीं देखे है तो उपर रहतर आई बटन में क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो अगर Instagram में फॉलो नहीं किया है तो अजिए लाइक बाल भीडियो बटन सकता प्लीज हो यह वीडियो पह वीडियो झाल थेखे है